हेलो, परिश्रम का कोई विकल्प नहीं होता है। जी बिल्कुल, आपने सही सुना, परिश्रम का कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता है, परिश्रम करना ही पड़ता है। बड़ी सफलता में बड़ा वक्त लगता है, लेकिन वक्त भी वही करता है जो आप चाहते हैं। मतलब जिस चीज़ में आप अपना वक्त इन्वेस्ट करेंगे, समय लगाएंगे, उसी में आपको कुछ ना कुछ हासिल होगा, अलग में नहीं। जैसे पढ़ने वाले बच्चे क्या है, टिकटॉक में, आप कहोगे टिकटॉक तो है नहीं, अरे टिकटॉक नहीं, उसका बाप आ गया, यूट्यूब फेसबुक सब में टिकटॉक घुसेड़ दिया, अब उसी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो उनको वही हासिल हो रहा है, वही देख रहे हैं, वही कर रहे हैं। तो इसलिए आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि शॉर्ट वीडियो बिल्कुल ना देखें। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। PVR Study को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें, जिससे आपको सारी क्लासें मिल सकें। आज के इस पूरे क्लास में क्या-क्या पढ़ना है मैं बता देता हूँ। Circle यानी वृत्त का बिल्कुल निचोड़ आपको मिलेगा। लाइट बहुत कम होगी क्योंकि बिजली है नहीं, कट गई है। स्लाइड एक बार मैं बनाया था, सब कट गई, तो मेरे चेहरे पे लाइट कम पड़ रही होगी, फिर भी आपको काम की चीजें दिख रही हैं। ओके, वृत्त क्या होता है मेरे भाइयों? Circle ऐसे होता है, गोला गोला जैसे दिख रहा है, पीला पीला, मतलब पीला नहीं होता, नहीं गोला होता है। लेकिन इसकी परिभाषा क्या होती है? किसी एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं का बिंदुपथ वृत्त कहलाता है। कैसे? किसी एक निश्चित बिंदु से, मान लो ये निश्चित बिंदु मैंने बना लिया, ठीक है, बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं का बिंदुपथ, मान लो मैंने ये दूरी ले लिया कितना, इतना मान लो मैंने ले लिया चार सेंटीमीटर, ठीक है, तो अब चारों तरफ चार सेंटीमीटर होना चाहिए इसके, चारों तरफ हर साइड कितना होना चाहिए मेरे भाई, चार सेंटीमीटर होना चाहिए। तो इस प्रकार जो बिंदुओं का बिंदुपथ बनता है वो क्या कहलाता है, वृत्त कहलाता है। बिंदुपथ मतलब ये क्या है, ये बिंदुपथ है, ये क्या है, बिंदुपथ है। जैसे मान लो एक बिंदु रख दिया, अब इसके चारों तरफ ऐसे क्या बना दिया, ये बिंदुओं का पथ बना दिया, समझ रहे हो। तो ये जो बिंदुओं का पथ बन रहा है ना, पथ मतलब रास्ता, ये ये जो बन रहा है ना, ये क्या है, वृत्त कहलाता है। लेकिन ध्यान रहे इस बिंदु से चारों तरफ की दूरियां बराबर होनी चाहिए। ये हमारा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो गया, वो अलग बात है, जैसे वो वाला है, ठीक है। तो परिभाषा आप समझ गए। इसमें कुछ इनकी मुख्य मुख्य चीजें हैं, उनके बारे में आगे बात करेंगे। जैसे त्रिज्या, त्रिज्या क्या होती है, रेडियस। जैसे आपको इस आकृति में दिख रहा है, ये भी एक Circle है पूरा पूरा। केंद्र और परिधि के किसी भी बिंदु के बीच की दूरी वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। इंग्लिश में इसको रेडियस बोलते हैं, ठीक है। एक वृत्त में अनंत रेडियस खींची जा सकती है जिसकी कोई लिमिट नहीं है। बात समझ रहे हो पक्की? चलो आगे दिखाऊं। जैसे देखो, ये मैंने क्या बनाया, एक Circle बनाया, सबको दिख रहा है भैया, दिख रहा है सबको बाबू? चलो आगे बढ़े, डन।
आ, इसको मैं फिल कर देता हूं, मान लो मैंने इसको फिल कर दिया ये, तो इसमें बीच में एक सेंटर होगा, एक क्या होगा, केंद्र होगा। अब ये केंद्र से चारों तरफ जो लाइनें जा रही हैं ये क्या वृत्त की त्रिज्या है, ये वृत्त की त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है। मतलब किसी भी छोर को आप खींचोगे सेंटर से होते हुए तो क्या होगी, रेडियस होगी। ये सभी रेडियस है। तो हम कह सकते हैं कि एक Circle के अंदर इनफाइनाइट रेडियस आप ड्रा कर सकते हो, ठीक है। इसका पीडीएफ बाबू आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, PVR Study के Telegram channel पे। व्यास क्या होता है? वृत्त के, वृत्त को यानी Circle को दो बराबर बराबर भागों में जो रेखा बांटती है वो वृत्त का व्यास कहलाती है। आप कहोगे ऐसे तो थोड़ा कंफ्यूजन होता है कहीं कहीं, हम्म होता है, लेकिन हर जगह नहीं। जैसे मान लो ये अगर रेखा PQ है, ये वृत्त को दो पार्ट में डिवाइड कर रही, एक ए एक बी, दिख रहा ना आपको? ये इसकी एक परिभाषा हो गई कि वृत्त को दो बराबर भागों में बांटने वाली रेखा क्या कहलाती है, वृत्त का व्यास कहलाती है। लेकिन इसका एक और भी परिभाषा हो सकता है कि वृत्त की परिधि को केंद्र से होते हुए एक छोर से दूसरे छोर को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है, डायमीटर यानी व्यास कहलाती है। तो क्या इसमें एक ही व्यास हो सकता है? नहीं। ये देखो ऐसे खींच सकते हो कि नहीं, ऐसे खींच सकते हो कि नहीं, लेकिन ये पूरा इधर से इधर तक ऐसे पार होना चाहिए, और ध्यान रहे सेंटर से होते हुए जाए तभी वो व्यास कहलाती है। एक बात बताओ तुम, अगर मैं एक रेखा ऐसे खींच दिया तो क्या ये व्यास है व्हाइट वाली? बोलो, क्या ये व्यास है सफेद वाली रेखा? नहीं, ये कॉर्ड है, त्रिज्या ना। क्या है ये? त्रिज्या है। ओ सॉरी, त्रिज्या नहीं यार, जीवा है, जीवा। क्या बाबू ये जीवा है व्हाइट वाली। कुछ महत्वपूर्ण सूत्र यहाँ पे आप देख लो, जैसे हमें क्वेश्चन मिलते हैं छोटे छोटे। आज मेरा दिल इसलिए डर रहा है कि सारा सिस्टम इन्वर्टर पे चल रहा है, तो मुझे लग रहा है कब बंद हो जाएगा वो और ये सब चौपट हो जाएगा तुरंत जैसे बंद हुआ। एक बार रात में स्लाइड बनाया था मैं, लाइट डिस्टर्ब कर दी बीच में, चिक पुक करी, ये बंद हो गया। मतलब समझ रहे हो, बीच में लाइट फ्रैक होता नहीं, डिप होती बीच में दो सेकेंड चार सेकेंड, तो ये तुरंत शटडाउन हो जाता है अगर इन्वर्टर से ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से जुड़ा नहीं। तो इसलिए मैं थोड़ा जल्दी करने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके चलो, तो रेडियस क्या होता है? त्रिज्या हमेशा व्यास की आधी होती है। व्यास को अगर डी से डिनोट करते हैं तो डी अपान टू बराबर त्रिज्या होती है, जहां डी क्या है, व्यास है, डायमीटर है। व्यास क्या होता है? त्रिज्या का दूना होता है, समझ रहे हो? जैसे कहा जाए कि हमारे पिताजी की उम्र हमसे 25 साल बड़ी है, यानी पिताजी हमारे जब 25 साल के थे तब हम पैदा हुए थे, तो हम ये भी तो कह सकते हैं कि अगर हम कह रहे हैं कि हमारे पिताजी की उम्र हमसे 25 साल बड़ी है, मतलब ज़्यादा है, तो वो ये भी तो कह सकते हैं कि हमारे बेटुआ की उम्र हमसे 25 साल कम है। बात तो एक ही हुई ना? हाँ एक ही हुई ना। जैसे मैं कहूँ कि ये रिमोट से ये पेन इतनी छोटी है, 3 इंच मान लो, चलो 2 इंच, हाँ मैं बोल रहा हूँ कि इससे 2 इंच छोटी है, तो ये भी तो कह सकते हैं कि रिमोट इससे 2 इंच बड़ा है, समझ रहे हो। तो वैसे त्रिज्या जो है वो हमेशा व्यास की दूना होती है, और व्यास त्रिज्या का क्या बोला मैंने यार, त्रिज्या व्यास की आधी होती है, व्यास त्रिज्या का दोगुना होता है। परिधि क्या होती है? परिधि में पाई से नहीं, व्यास में पाई का गुणा कर देते हैं तो परिधि बन जाती है, ठीक है। ये व्यास में क्या करते हैं, पाई का गुणा, तो व्यास टू टू आर होता है, इसलिए पाई इंटू टू आर बराबर टू पाई आर. आ, सूत्र से कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आएगा, क्वेश्चन करोगे तो समझ में आएगा। पेरीमीटर को ही परिधि बोलते हैं, ठीक है। वृत्त के लिए क्या होता है, परिमाप नहीं होता, इसकी परिधि को ही परिमाप कहते हैं। अब देखो यहाँ पर आपको कुछ मजेदार मिल गया, मिल रहा है ना भैया, बाबू मिल रहा है ना। इसमें क्या कह रहा है, निम्न रेखाओं के नाम बताओ। चलो इस रेखा का नाम है ए बी, बोलो इसका क्या नाम है, फटाफट बताओ क्या नाम है। अरे लल्लू बताओ ना क्या नाम है इसका। ये वृत्त के केंद्र से होते हुए वृत्त के एक छोर से, मैं रुक जा भैया, वृत्त के केंद्र से होते हुए वृत्त की परिधि को एक छोर से दूसरे छोर को मिला रही है, तो ये रेखा ए बी वृत्त का व्यास है। क्या है ये, डायमीटर है। क्या है भैया, ये डायमीटर है बाबू। ओके डन। अगला ये क्या है, P1 और Q1, P1 और Q1, इसकी क्या कहानी है देखना मगर प्यार से। ये वृत्त के सेंटर को बिल्कुल टच नहीं कर रही, तो एक छोर से दूसरे छोर को तो मिला रही है इसको परिधि को, लेकिन केंद्र को टच नहीं कर रही, तो ये क्या है बाबू, जीवा है। आप कह सकते हो P1 Q1 क्या है, ये जीवा है, ठीक है। आगे बढ़े, डन। चलो अब ये क्या है, ये भी Circle है। इसमें आप मुझे कमेंट करके बताओ ओ और पी रेखा का क्या नाम है। चल भैया ओपी का नाम बताओ मेरे बाबू, क्या नाम है इसका, बता लोगे ना, पक्का बता लोगे? किसी को कोई दुख दर्द नहीं है ना इतने में, कर लोगे ना, बोलो ना यार। ठीक है, देखिए आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करो यार, अंदर से थोड़ा एक एनर्जी मिलनी चाहिए ना, मज़ा नहीं आता ऐसे। अगर आप यूट्यूब पे डेमो देख रहे हैं तो, एप्लीकेशन में देख रहे हैं तब तो आप हमारे दादा बन चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं, मत लाइक करो। चलो देखो इसमें नाम बताओ, C1 और C2, C1 और C2 का नाम बताओ, क्या नाम है?
इसमें बहुत रेखा है, मकड़ जाल है एकदम, ये कंपटीशन है आपका ssc वाला, ऐसे समझ रहे हो। तो सी वन और सी टू आप देखो तो सेंटर से होते हुए जा रही है, सेंटर मैंने यहाँ मान रखा है, ठीक है भैया, ठीक है बाबू। तो अगर ये सेंटर से होते हुए जा रही तो क्या है, सी वन सी टू, बताओ व्यास है ना ये। अच्छा चाचा एक बात बताओ तुम, एल वन और एल टू क्या है, एल वन और एल टू क्या है बोलो, एल वन और एल टू का नाम बताओ, दिख तो रहा ना इसमें? हम्म अच्छा, यक्स और वाई का नाम, यक्स और वाई का नाम बताओ भैया, यक्स और वाई। हम्म, हम्म, बता लोगे? तो ऐसे सारी रेखाओं का नाम बताना, जितनी रेखाएं मैंने खींच रखा है, हो सकता है कहीं कहीं मैं नाम नहीं लिखा हूं तो उनका नाम लिख के बताना। चलो बता लोगे ना? वीडियो को पूरा एंड तक देखना, भागना नहीं अगर सीखना है। मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, लास्ट में अपना नंबर दूंगा पर्सनल। अभी तो नीचे जो चल रहा है वो इंस्टीट्यूट का नंबर है, पर्सनल अपना नंबर दूंगा, टेंशन नहीं लेना, अपनी गर्लफ्रेंड का नंबर भी दूंगा लास्ट में। अरे होगी तब ना, वो तो मैं तुमको और जाने के लिए बोल दिया। चलो ठीक है, कुछ लोग इसी उम्मीद में देखते रहेंगे, गजब कर देंगे सच्ची में। चलो देखो क्या कह रहा है अगला, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका व्यास 28 सेंटीमीटर है। बहुत अच्छा है, पहले एक Circle ड्रा करेंगे चाचा। ए भैया रुक जा यार, क्या करेंगे, पहले एक पहले एक वृत्त बनाएंगे, ऐसे एक Circle बनाएंगे। क्या कहता है, कहता है इसका व्यास 28 है। क्या है भैया, इसका व्यास 28 है। व्यास मतलब ये, ये कितना है, ये सीधा सीधा व्यास। इतना गंदा भी कोई व्यास बनाता है भला? नहीं ना, मैं ही बना सकता हूँ इतना गंदा। रुक जा भाई, रुक जा, रुक जा। यहाँ पे मान लो सेंटर है, तो ये बहुत अच्छा खींचा हूं मैं। ये कितना है, 28 है। तो क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। ए चाचा भैया हो, देखो इसका सूत्रवा होता नहीं है, त्रिज्या आर बराबर क्या होता है, डी अपान टू। तो आर बराबर डी का मान 28 और टू का टू ए रहेगा, ये बराबर हो जाएगा 14 सेंटीमीटर। आगे बढ़े, कोई तकलीफ नहीं। चल भैया इसमें एरिया फाइंड करिए, find the area of this circle. Area जानते हो क्या है, जितना लाल वाला भाग है वही एरिया है, समझ रहे हो। किसी भी आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का एरिया कहते हैं, क्षेत्रफल कहते हैं। जैसे अगर ये रेक्टेंगल है ना, देखो अगर ये रेक्टेंगल है ना चाचा, देखो समझो, तो जितना ये सफेद भाग है ना, जितना ये सफेद भाग है वही इसका क्या है, जितना सफेद भाग है वो इसका एरिया है, ठीक है। इस आयत का क्या है, जितना सफेद भाग है वो एरिया है।
समझ रहे हो? इसका जितना रेड भाग है वो इसका एरिया है। एरिया मतलब क्षेत्रफल। समझ में आ रहा है ना? लाइट मेरे चेहरे पे बड़े कम पड़ रही है, लेकिन इस पे पूरा पड़ रही है क्योंकि सारी लाइटें जल नहीं रही हैं। और थोड़ा अपने आप को अच्छा लगने के लिए लाइट भी जला दिया जाता है, जिससे तुम लोग कहो कि हाँ गुरुजी बड़े अच्छे लगते हैं। चलो, क्षेत्रफल कितना है? नहीं हो, ऐसी बात नहीं है, थोड़ा कम दिख रहा होगा। लाइट बेहतर होती तो ये बहुत अच्छा विजुअल होता है। मैं तो चाहता हूँ कि आप लोग मुझे न देखो तो ठीक है। हाँ, तो क्षेत्रफल का सूत्र दिखाया था ना, अभी देख लो एक बार। ये पाई आर स्क्वायर, एरिया का सूत्र क्या है? पाई आर स्क्वायर ना, क्या है? पाई आर स्क्वायर. चलो तो लगा दीजिए, आओ इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। एरिया ए बराबर पाई आर स्क्वायर. पाई का मान, पाई का मान हो भैया, देखो सबसे पहले तो यहाँ पर रेडियस दिया है तो पाई का मान हम रखेंगे बाईस बटा सात। इसी आर के अकॉर्डिंग रखते हैं, आर के अकॉर्डिंग पाई का मान रखते हैं। अगर ये कट जाएगा सात से जो रेडियस रहता है तो बाईस बटा सात रखते हैं, नहीं तो दशमलव वाला भी रख सकते हो, ठीक है। सात दूना चौदह, अब देखो बाईस दूना चौवालीस, ये ये बना ना, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस गुणा चौदह, चौदह चौका छप्पन, हासिल पाँच, चौदह चौका छप्पन, पाँच उनसठ, ये हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना। इसका पूरा पीडीएफ भैया PVR study के Telegram channel पे मिल जाएगा। जिंदगी में हर चीज हमें कुछ ना कुछ जरूर सिखाती है। जैसे आज मैंने सीखा, पता है क्या, दो तीन महीना जब तक हो गया ये बोर्ड लगे, कभी अब तक लाइट नहीं कटी थी। लाइट नहीं कटी थी, मुझे नहीं पता था कि ये मेरा इन्वर्टर का जो सिस्टम है कितना बैकअप देगा पूरे लाइट तामझाम और पैनल और सब चीज़ के साथ। आज लेकिन वो भी पता चल जाएगा, समझ रहे हो ना। तो स्टार्टिंग में लाइट कटी तो मेरे को गरियाने का मन कर रहा था, लेकिन अब लग रहा है सही हुआ, अच्छा हुआ। कम से कम मुझे अपनी औकात तो पता रहेगी ना कि अगर लाइट नहीं रहेगी तो हम कितना देर कर सकते हैं ये सब, है ना। तो दुख तो जरूर होता है, कुछ नया होता है हमारी ज़िंदगी में। पता है क्यों होता है? देखो ज्ञान की बात है, सुन लीजिए। कभी कभी ऐसा होता है कि हम किसी वस्तु या किसी इंसान या कहीं एक स्थान पर रहते हैं ना, तो हमारा माइंड उन चीज़ों को वैसे सेव कर लेता है। जैसे मान लो कोई इंसान है, आपका दोस्त है, बहुत अच्छा है, उसको तीखा खाना बहुत पसंद है, मीठा से उसका बड़ी नफरत है, हाँ, घूमना उमना बड़ा पसंद है, कि पढ़ाई लिखाई बिल्कुल भाती नहीं उसको, तो आपका माइंड उसको ऐसे बसा लिया है कि हाँ ये पढ़ता नहीं है, घूमता बहुत है, तीखा बहुत खाता है, ये वो। लेकिन अगर कोई दूसरा फ्रेंड मिल गया, हम्म, वो मान लो कहीं चला गया, भाग गया, मर गया, कुछ भी हो गया, आप कहोगे ऐसा क्या बोल रहे हो फ्रेंड के बारे में? भाई जो सत्य है वो सत्य है, कुछ भी हो सकता है। तो अगला अगर उसके अपोजिट है, उसको पढ़ाई में बहुत मजा आता है, घूमने बिल्कुल जाता ही नहीं, वो मेरे जैसे हमेशा बैठा रहता है किताब लेकर के, हाँ, तो फिर आप उसे बहुत मतलब जल्दी एक्सेप्ट नहीं कर पाओगे, आपको बहुत टाइम लगेगा उसके साथ कंफर्टेबल होने में। क्यों? क्योंकि आपका माइंड काम नहीं करना चाहता, इसको सारी चीज़ें डिलीट करनी पड़ेंगी उसकी, फिर उसका सेव करना पड़ेगा, तो उसके साथ कंफर्टेबल होगे। समझ रहे हो? हम्म, जैसे आप पहले शर्ट पहनते हो और अचानक कुर्ता पहनने लगो, तो कुर्ता ऊपर से पहनते हैं, सिर से, उसमें बटन होती नहीं है, है ना, शर्ट बगल से पहनते हैं, तो कंफर्टेबल उसमें नहीं होगे क्योंकि उसको ऊपर से नीचे करना पड़ेगा। समझ रहे हो? क्योंकि माइंड ने आपका ये चीज़ बसा लिया अपने सिस्टम में कि हमें शर्ट पहनना है तो इसे बाही में लगाना, इसे लगाना, बटन बंद करना है। लेकिन आप कुर्ता के लिए बाल वाल कंघी कर रहे हो, खराब हो जाएगा, इसे खींचोगे तो थोड़ा सा ऑड लगेगा। समझ रहे हो? तो ऐसे जो कुछ नई चीज़ें घटित होती है ना, तो थोड़ा दिन ऑड लगता है वो। क्यों? क्योंकि दिमाग आपका वो काम नहीं करना चाहता, वो सोचता है कि जैसे थे वैसे ठीक है। इसीलिए ज़िंदगी में बदलाव अगर कोई हो तो डरने का नहीं, आगे बढ़ने का, सीखने का। चलो ये ज्ञान की बात थी, वैसे आप सुनते नहीं इसलिए बीच में सुना दिया। अब क्या है, रेडियस हमें निकालनी है, क्षेत्रफल निकालना है, परिधि निकालनी है। परिधि को बोलते हैं सरकमफ्रेंस। क्या बोलते हैं इंग्लिश में? इसको सरकमफ्रेंस बोलते हैं। समझ रहे हो? आ, इसका रेडियस दिया है, आर बराबर तो खुद ही दिया यार, ये वैसे रेडियस नहीं था, ये इसका व्यास था, ठीक है। तो चलो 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 कर लेते हैं। आर बराबर निकालना है तो क्या हो जाएगा, D upon two, forty two upon two equal twenty one centimetre. क्षेत्रफल होता है पाई आर का स्क्वायर, पाई बाईस बटा सात, आर का मान भैया इक्कीस गुणा इक्कीस, दिख रहा है ना, सात से काट दो, सात त्रिक इक्कीस, इनका गुणा कर लो तो कितना हो जाएगा, छाछठ गुणा इक्कीस, तो इक्कीस छक्का कितना होगा, अरे छः कम छः, छः दूना बारह, छः एक कम छः, छः दूना बारह, इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस, दिख रहा है ना, एक सौ छब्बीस के छः हासिल आया बारह, और इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस बारह, एक सौ बत्तीस, नहीं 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 ना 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 ना, इक्कीस छक्के एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस बारह, एक सौ छब्बीस दस, एक सौ छत्तीस और दो एक सौ अड़तीस। देखो कोई कंफ्यूजन होगी तो मुझे बता देना, हो सकता है गुड़ा उड़ा में कहीं थोड़ा बहुत मिस्टेक हो गया हो तो टेंशन नहीं लेने का, वैसे मैं कोशिश किया हूँ बराबर रहे। तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर, लेकिन ये सेंटीमीटर इसके बगल में नहीं रहेगा, मतलब नीचे नहीं रहेगा, बगल में रहता है, मेरे में जगह नहीं इसलिए मैं नीचे लिखा हूँ, ठीक है भैया। इसको सही सही से लिख देता हूँ, लेकिन नहीं तो लोग गलतियाँ पकड़ते हैं, अच्छा ही तो भूल जाते हैं। रुको, ये छाछठ गुणा इक्कीस, दिख रहा है सेंटीमीटर का स्क्वायर। इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस के छः हासिल बारह, इक्कीस छक्का और ये हो गया अड़तीस। अब सही है, डन। अभी इसमें परिधि भी फाइंड करनी थी, यानी परिधि को ही परिमाप कहते हैं वृत्त का। तो परिधि क्या होगा? ये तो लोचा हो गया यार, चलो हट निकल। तो परिधि क्या होगा? परिधि बराबर वही जो परिमाप का होता है, पाई आर स्क्वायर ना। देखो सूत्र दिखा देता हूँ, ये टू पाई आर ना, परिधि का सूत्र कितना? टू पाई आर. चलें आगे, तो रख दो भैया टू पाई आर, तो टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात और आर का मान आया था इक्कीस। ए कहाँ आया था? ये आया था ना, सात से काट दो, सात त्रिक इक्कीस। फाइनल में आपका बाईस गुणा बाईस गुणा तीन आएगा। इसका गुणा करके मुझे आंसर बताना, सेंटीमीटर में आएगा जो भी आएगा। कर लोगे ना? अब मल्टीपल तो तुम कर ही लोगे बाईस का बाईस में फिर तीन से। आगे नेक्स्ट कह रहा त्रिज्या सेंटीमीटर में बताइए, व्यास दिया अड़तीस, कितना दिया थर्टी एट, त्रिज्या बताना है। आसान है, आसान है मेरे भैया। चलो बाबू निकाल लेते हैं फटाफट। पहले तो तुम ये जानो कि चूंकि वन मीटर इक्वल सौ सेंटीमीटर, ओके, इसलिए सौ सेंटीमीटर बराबर वन मीटर होता है। अब इसको तुम जान लेना कि हाँ ये होता है, बाकी इसको बाद में बताऊंगा। चलो व्यास दिया हमें, त्रिज्या निकालना है। तो सबसे पहले आर बराबर डी अपान टू करेंगे। डी का मान थर्टी एट है बराबर उन्नीस मीटर। कितना आया? उन्नीस मीटर। हमें निकालना है भैया सेंटीमीटर में, ये मीटर में आया है। हमें पता है कि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, सो उन्नीस मीटर बराबर उन्नीस गुणा सौ बराबर उन्नीस सौ सेंटीमीटर। कितना? उन्नीस सौ सेंटीमीटर। सबको समझ में आया? फट से लिख लीजिए। आगे बढ़े, कोई दिक्कत नहीं। बहुत ही छोटे छोटे कॉन्सेप्ट इसमें करवाने वाले हैं जिससे कि आपको थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट आने लगे मैथ में। और हाँ, बहुत क्वालिटी क्लास मिल रही है अब, कम समय में ज़्यादा पढ़ाने की पूरी गारंटी है। टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं होने वाला है। मैं बातचीत बिल्कुल नहीं करूंगा। अब प्रत्येक संडे को रात नौ बजे लाइव आऊंगा मैं बकैती करने के लिए। जिनके दिल में जो तूफान मचा है ना, कमेंट में जो करते रहते हो, सब करना संडे को। सिर्फ रविवार को रोज लाइव होगा, हर रविवार को हम लोग सिर्फ बातचीत करेंगे, पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं करेंगे। बाकी के दिन सिर्फ पढ़ाई, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो कब आएगा यूट्यूब पे, इस क्लास के लास्ट में बताऊंगा। अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हैं और एप्लीकेशन में है तब तो आप चाचा बन चुके हैं, तब तो रोज देखना, छुट्टी नहीं रहेगी बीच में, ठीक है। हाँ तो एप्लीकेशन में आ जाना। चलो परिमाप ज्ञात कीजिए, पेरीमीटर। परिमाप क्या होता है? परिमाप मतलब परिधि, समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? जैसे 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 देखो ना, जैसे मान लो एक मिनट, जैसे मान लो मैंने ये बनाया, क्या ये बनाया ना, ये क्या है? ये क्या है? ये आपको दिख रहा है कुछ? ये एक आयत है, रेक्टेंगल है। तो ये जो, जो पूरा पूरा रेड है ना, वो इसका क्या है? क्षेत्रफल है। क्या है? क्षेत्रफल है। अब परिमाप क्या होता है जानते हो? तुम्हें वहां दिखेगा कि नहीं? कुछ लाइन दिख रही है अलग कलर की, किनारा किनारा दिख रहा है इसका ग्रीन कलर का, वही जो लंबाई वो परिमाप है। समझ गए? वो क्या है? परिमाप है। तो दूसरे शब्दों में इनको समझना, जैसे इनको मैं लिखूं, यहाँ पे आ जाओ, इनका परिमाप जो रेड कलर में आपको दिख रहा है, रेड दिख रहा है कुछ, जो साइड साइड में रेड है वही इसका क्या है? परिमाप है, उसी को हमें निकालना है। समझ में आया? समझ गए ना? तो समझ गए हो तो काहे को देर है, लिखो परिमाप या परिधि, वृत्त का परिमाप या परिधि इक्वल टू पाई आर। तो भैया टू इंटू बाईस बटा सात इंटू अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, बाईस का बाईस में गुणा करोगे कितना आएगा? वर्ग मैंने याद करवाया था, करवाया था ना, बाईस दूना चौवालीस के चार हासिल आया चार, और बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस चार अड़तालीस, चार सौ चौरासी गुणा चार, चार चौका सोलह के छः हासिल एक, चार अट्ठे बत्तीस एक तैंतीस, चार चौक सोलह तीन उन्नीस, और ये हो जाएगा सेंटीमीटर। कोई दिक्कत परेशानी डाउट तो मुझे बता दो जल्दी, चलो लिख लो फट से, छापो आगे बढ़े। कोई किसी को समस्या तकलीफ नहीं ना मेरे भाई? नहीं ना बाबू? चलो अगला कह रहा कि परिधि ज्ञात कीजिए, इसमें भी परिधि ज्ञात करना है। परिधि यानी परिमाप यानी सरकमफ्रेंस, क्या बोलते हैं? सरकमफ्रेंस। क्या है? सरकमफ्रेंस। टू पाई आर, तो दुई गुणा पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान तीन सौ पंद्रह, सात से काटो, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, गुणा कर लो भैया चौवालीस का पैंतालीस में, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है। चौवालीस का गुणा करो पैंतालीस में कितना आएगा फट से मुझे बताओ। ठीक है भैया, बहुत अच्छे बाबू, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड लवकुश कुमार। ठीक है, कितना आएगा? उन्नीस सौ अस्सी आएगा लगभग ना, करके देखो यही आएगा।
1980 सेंटीमीटर। तो किसी को कोई तकलीफ, कोई दुख दर्द तो मुझे बता दो। नहीं ना मेरे भाई, आगे बढ़ चलूं? चलो अगला कह रहा है कि वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए यदि इनके व्यास निम्नवत दिए गए हैं। व्यास निम्नवत दिए गए हैं, ये 270 है, ये कितना है? 270 सेंटीमीटर। 138 है, देखो दिखा दे रहा हूं, ये क्या है? 138 है, ये 19.8 है, ये 310 सेंटीमीटर है, 28 सेंटीमीटर है, 14.8 सेंटीमीटर है, ये 270 सेंटीमीटर है। क्या करना भैया, क्या करना है बाबू इसमें? वृत्त का व्यास दिया है, डायमीटर दिया है, आपको एरिया फाइंड करना है। क्या करना है? एरिया फाइंड करना है। कर लोगे ना सभी? कोई परेशानी किसी को नहीं ना? आगे बढ़ें। उसके पहले अगर आप इसे YouTube पर देख रहे हैं मेरे भैया, तो सभी साथियों को एक सूचना इंपॉर्टेंट कि PVR study एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लें अगर आप YouTube हैं, ठीक है, YouTube में है तो, क्योंकि इस एप्लीकेशन के अंदर हम पूरा प्रॉपर तरीके से कंप्लीट पैकेज उपलब्ध कराते हैं, गारंटी के साथ सिखाया जाता है। अगर आप YouTube पर हैं तो एक बार गूगल प्ले स्टोर से जाकर के इसे जरूर डाउनलोड करें। और हाँ, YouTube पर हमारी सारी फ्री क्लास नहीं आ पाती हैं, उनके लिए एक ऑप्शन है कि अगर YouTube पर आपको हमारी सारी फ्री क्लास पढ़ना है, सिर्फ YouTube पे ही पढ़ना है, तो उसके लिए आप PVR study का हमारा दूसरा चैनल जो मेरे नाम से है, rajkumar Yadav sir maths, Rajkumar Yadav sir maths, इसे जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसमें मैं बहुत सारी प्रीमियम क्लासों को भी देता हूं जो यूट्यूब पर मेन चैनल पे नहीं आती है, तो इसे अभी तुरंत कर लेना, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं? आगे बढ़ चलूं? चल भैया, 26 मिनट हो चुका है ये क्लास को। अब एक नया पेज में एक नया एहसास के साथ एक नया चीज सीखते हैं। आ जाओ अब हम लोग ब्लैक में, हम्म, ब्लैक एंड व्हाइट। वैसे ब्लैक में ही ज़्यादा मजा आता है, लेकिन मैंने सोचा चलो आज कलर थोड़ा अलग कर देते हैं। आ, आपको आज मैं अपने बारे में कुछ दिखाना चाहूँगा। कहते हैं ना, निरंतर प्रयास करने से पत्थर भी पिघल जाता है। कैसे? आज चैनल पे आपको दिख रहा होगा कि 5 लाख सब्सक्राइबर के लगभग हैं। क्या आपको लगता है कि ये 5 लाख ऐसे आसमान में गिरे थे? 5 लाख में मेरे 5 लाख कर्म हुए थे। आपको नहीं पता, वो टाइम भी जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था, आज मैं आपको कुछ मोटिवेट करना चाहता हूं। तब मैं ट्रेन में जाता था, हमारा घर सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश है, जिसे कुशभवनपुर के नाम से पुराने ज़माने में जाना जाता था। भगवान श्री रामचंद्र जी के पुत्र कुश जी के नाम पर पड़ा कुशभवनपुर, सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश, अयोध्या से सटा हुआ एक जिला है। यहाँ पर मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ अपनी हिस्ट्री, हिस्ट्री ऑफ PVR study.
हिस्ट्री आप PVR Study आप यूट्यूब पर सर्च करोगे तो आपको वैसे भी चैनल मिल जाएगा। इस पर मैंने अपनी पुरानी यादें सजो के रखा है। ये जो डीपी यहाँ पे देख रहे हो ना, ये जूम नहीं हो रही है, ये मैं होम ट्यूशन पढ़ाता था तब की मेरी प्रोफाइल थी। जब मैंने चैनल शुरू किया था तब हमारे कुछ इस तरह से वीडियोज आते थे शुरू में। देख लो, मैं दिखा देता हूँ कुछ। इसमें तुम्हें कुछ नहीं दिखाई पड़ रहा होगा। मेरी आवाज़ सुन लेना थोड़ा सा, पहले पहले बोलते कैसे थे ये भी सुन लो, थोड़ा सा सुनना इंटरेस्टेड।
गुड मॉर्निंग भाई, सभी लोगों को क्लास शुरू हो चुकी है। देखिए ये जो बोर्ड में गोचा ऊंचा है ना, ये
बहुत ज़्यादा नहीं सुनाऊंगा क्योंकि वक्त नहीं है, मैं नहीं चाहता कि आपका वक्त बर्बाद हो, सिर्फ आपको थोड़ा मोटिवेट करना मेरा उद्देश्य है, ठीक है। बस इतना सा ही मेरा मतलब था। दिख रहे हैं कहीं? शायद कम समझ में आ रहा होगा यहाँ पे आपको। तो ऐसे ही चैनल को जाके देखना, इस पे आपको मिलेगा कि कैसे कैसे क्या क्या करके, इसमें आपको कुछ नहीं दिखेगा, मुझे पता है, क्योंकि दिखता ही नहीं था, ऐसा वीडियो होता था। आज 25 दिसंबर 2022 को पूरे 5 साल हो गए इस संघर्ष के। पूरे 1.5 साल तक एक रुपया नहीं मिला था यूट्यूब से, कुछ नहीं मिला था, फिर भी मैं करता था। क्यों करता था? क्योंकि मेरे अंदर जुनून था, जोश था कुछ करने का कि मुझे एक दिन लाखों में लोगों को जोड़ना है। और फिर मैं उस ढिबरी वाली दिए जला करके भी अपने चीज़ों को जारी रखा। इसकी हिस्ट्री हम आपको पूरा विस्तार से दिखाएंगे, टाइम आएगा कभी तो। अभी बहुत आ, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा चैनल भी नहीं हुआ। दूसरी बात ये अभी टाइम भी नहीं है, काफ़ी संघर्ष करना है, आप लोगों को काफ़ी कोर्स देना है, टाइम नहीं बच पाता है। लेकिन आप लोग अगर जा करके एक बार देखोगे ना ये चैनल, तो इस पर जो वीडियो पड़े हैं वो आपको काफ़ी मोटिवेट करेंगे कि ये जो आप मतलब बहुत कुछ यहाँ पर देखोगे कैसे कैसे क्या क्या होता था। ये शुरू का वीडियो है जिसमें मैं हाथ से लिखता था, सामने भी नहीं आता था। ये देखो क्या लिखा है इसमें।
तो पूर्णांक जो है ये पूर्ण संख्याओं से संबंधित होते हैं, यानी पूर्ण संख्याओं के धनात्मक।
इसमें कैसे पढ़ाई होती थी पता है आपको? ऐसे मैं ऐसे लिखता था व्हाइट बोर्ड पे, ऐसे मोबाइल से रिकॉर्ड करता था। इस फोन से मान लो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ऐसे वीडियो बनाता था, ऐसे ऐसे, जैसे आज तो मैं इस पे भी लिख सकता हूँ, जैसे ये ऐसे लिखता था, ऐसे,
और शून्य को मिला करके
समझ रहे हो, ऐसे मैं रिकॉर्ड करता था, ऐसे लिखता था। ना कोई कैमरा था, ना कोई इंसान था, ना कुछ भी नहीं था। तो कहने का ये मतलब है कि अगर आपने कुछ भी ठान लिया है तो आप उसे कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। इसके लिए सुविधाएं या फिर और अन्य चीजें कुछ भी मायने नहीं रखती हैं,
के लिए अगर मैंने लिखा ज़ीरो,
समझ रहे हैं ना।
तो ये चीज़ मैं आपको सिर्फ मोटिवेट करने के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि आप मैथ पढ़ने आए हैं, मैथ नहीं आती, आपको लगता है कि नहीं आएगी, हार मान लेंगे कुछ लोग कुछ ही क्लास को देख करके। तो यार हार नहीं मानना है, उम्मीद आखिरी नहीं होती कभी, उम्मीद कभी ख़त्म ही नहीं होती है। एक इंसान की उम्मीदें कभी ख़त्म नहीं होती अगर वो इंसान है तो। ये शकल देख करके आपको लग रहा है इसमें कुछ, देख लेना इसमें क्या दिखा रहा हूँ, कहाँ गया यार, भाग गया वो। इसमें शकल देख लो मेरी, जो कपड़े देख रहे हो ना इसमें, भैया जी हमारे छोड़ देते थे जब घर पे पड़े रहते थे तो मैं उसको जाके पहनता था, पाँच पाँच सात सात साल अब भी रखा हूँ उनमें के कपड़े, समझ रहे हो। लेकिन कहते हैं ना वक्त है, अच्छा हो या बुरा हो सब बीत जाता है, सब बीत जाता है। तो आप लोग भी मोटिवेट हो सकते हैं। शकल देखेंगे मेरी, इसमें पूरा शकल देख लीजिए अगर आपका मन कर रहा है तो। रुको दिखा देता हूँ, दिखा देता हूँ, आज मेरे को दिल कर दिया दिखाने को, देख लो, कुछ नहीं दिखेगा क्लियर इसमें, एक बार मुझे सामने आके देख लो बस, क्योंकि ये वीडियो की क्वालिटी है नहीं कुछ दिखने वाला। ये मेरी शकल है पहले वाली, इसकी मेरी आवाज भी सुन लो एक बार, तब तब मैं बंद करता हूँ।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं विद्या करियर क्लासेस। आज हम एक बहुत ही अलग टॉपिक के साथ उपस्थित हैं, इसको आप देख सकते हैं।
ये विद्या करियर क्लासेस पहले हमारी ऑफलाइन coaching का नाम था, आ, क्योंकि हम छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाते थे तो विद्या करियर क्लासेज नाम रखा हुआ था। इसमें एक खासियत ये है कि लाइट जो जलती थी, पहले ज़्यादा नॉलेज नहीं थी, तो जहाँ पे बोर्ड चमकता था वहाँ पर ऐसे व्हाइट बोर्ड को ऐसे घेर दिया करते थे कि इस पे नहीं लिखना, इस पे चमक रहा है, बाकी जगह लिखते थे, समझ रहे हैं ना। तो काफ़ी कुछ आपने सीखा होगा कि ज़िंदगी में कहाँ से कहाँ और क्या से क्या इंसान कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। ऐसा नहीं मैंने आपको सिर्फ संघर्ष दिखाया, इसमें मैंने आपको बहुत कुछ सिखाया। और ये तो एक छोटी सी पार्ट है, ये मेरी कहानी का zero point zero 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 one हिस्सा भी नहीं होगा जितना दिखाया। बहुत बड़ी कहानी है पीछे, कभी वक्त रहेगा तो दिखाऊंगा। आज बहुत ज़्यादा हो रहा है क्योंकि बहुत से लोग इंटरेस्टेड नहीं होंगे तो गरिया रहे होंगे मने मन, ससुरा पढ़ा नहीं रहा, पता नहीं कहा की बकैती कर रहा है बिना मतलब की, है ना, समझ रहे हैं ना। तो बस फिलहाल हमने कोशिश किया आपको मोटिवेट करने का। इस वीडियो में हमारा यही उद्देश्य था लास्ट में कि आप भी कुछ भी कर सकते हैं यार, जो भी आप चाहते हैं वो सब कुछ कर सकते हैं। इंसान वो सब कुछ कर सकता है जो वो सोच सकता है, और वो सब कुछ सोच सकता है जो उसने आज तक सोचा नहीं। आप समझिए, जब पहले बल्ब नहीं हुआ करता था, कभी गूगल पे सर्च करना कि विद्युत बल्ब का आविष्कार कब हुआ, तब एडिसन ने सोचा, क्या सोचा? जब हमारे यहाँ ढिबरी जलती थी पहले, जानते हो ढिबरी? अरे वो मिट्टी का तेल तक तो मैं उसी से पढ़ा हूँ, मिट्टी के तेल डिब्बी में भर के उसमें ढक्कन में छेद करके, और जो संडो बनियान होती ना अंदर वाली, किसी का अंडर बियर बनियान फट जाता था, जो सूती होता था कॉटन का, उसकी बत्ती बना के उसमें डाल के तब उससे पढ़ाई होती थी। अगर कभी कोई टार्च की रोशनी जला दे तो बहुत भारी रोशनी लगती थी।
आपको एक बात बताएं, जिस दिन मैंने अपने गांव में जब लाइट आई 2009 में 8 में हमारे गांव में लाइट आई थी, तो जिस दिन मैंने पहली बार कटिया लगाया था उसमें से, उस दिन मैं पूरा रात पढ़ा था। समझ रहे हो क्यों? क्योंकि लाइट आई थी इस खुशी में। तो चीज़ें होती हैं जो आपको बदलती हैं। और 2022 में, आज हो सकता है आप अगर इस वीडियो को 2022 में ही देख ले, तो 2022 में मैंने बहुत कुछ सीखा। कुछ ऐसे लोग आए हमारी लाइफ में जिन्होंने सिखाया कि सावधान रहकर ही किसी पर बिलीव करना, क्योंकि इंसान से बड़ा खतरनाक प्राणी इस धरती पर नहीं है। और इस धरती के सबसे ज़्यादा जो नुकसान करता है कोई भी प्राणी, वो इंसान ही है। जो इस धरती को, इस समाज को, इस पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहा है वो इंसान है, चाहे वो किसी भी तरीके से। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत thank you. Video को शेयर करना, और मेरी मन की भावनाएं थी जो मैंने लास्ट में आपको दिखाया, अच्छा ना लगे तो माफ़ी चाहते हैं, और अगर अच्छा लगा तो इसके बारे में कमेंट जरूर करना कि आपने क्या सोचा और क्या सीखा इन कहानी से। आज आधा दर्जन से ज़्यादा लोग PVR Study से जुड़े हैं, जिनके घर परिवार के खर्चे चल रहे हैं PVR Study के माध्यम से। और हमारी कोशिश है आगे कि हज़ारों लाखों लोगों को हम जॉब दे सके। और सिर्फ PVR Study में एजुकेशन ही नहीं है, बाकी हमारे और भी बहुत सारे ऑनलाइन वर्क होते हैं। अगर आप भी जॉब से रिलेटेड इंक्वायरी करना चाहते हैं, नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करें। हमारे पास कुछ होगा ऑप्शन तो बताएंगे।